हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरा नाम ऋतुराज, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज 12 दिसंबर है। 12 दिसंबर के दिन क्या प्रमुख घटनाएं हुई थी ये हम जानेंगे। इसके बाद हम 12 दिसंबर के कुछ Current Affairs को भी क्विज को देखेंगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं सबसे पहले क्या घटनाएं हुई थी। 12 दिसंबर को 1911 में, 12 दिसंबर 1911 में भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट की गई थी। तो ये आपको पता होना चाहिए कि भारत की राजधानी दिल्ली के पहले अंग्रेज शासन जब था उस समय भारत की राजधानी कलकत्ता हुआ करती थी। उसके बाद 1911 में कलकत्ता से इसको शिफ्ट करके दिल्ली में स्थानांतरित कर दिया गया था। सन 1911 में ही जॉर्ज पंचम और मैरी भारत के सम्राट के रूप में भारत आए थे। सन 1971 में संसद, भारतीय संसद द्वारा पूर्व के राजाओं को प्रदान की जाने वाली सभी सुविधाएं रद्द कर दी गई थी। एक्चुअली में हुआ ये था कि जब भारत का श-, भारत स्वतंत्र हुआ था उस समय, उसके बाद जो राजा थे, जो पूर्व के जो राजा थे, उनको कुछ स्कॉलरशिप भी दी जाती थी जिसको मदद के रूप में दिया जाता था, कुछ पेमेंट या बोल सकते हैं पेंशन दी जाती थी, और साथ ही साथ में कुछ, कुछ सुविधाएं दी जाती थी, कुछ वीआईपी ट्रीटमेंट भी दिया जाता था। इसको संसद ने 1971 में पूरी तरह से समाप्त कर दिया कि आपको जितनी भी प्रकार की सुविधाएं या पेंशन मिला करती थी, स्कॉलरशिप मिला करती थी, वो सारी चीज़ें हम आपको अब बंद कर देंगे। अब आप एक आम नागरिक के जैसे भारत में अपना जीवन यापन करिए। सन 1996 में भारत और भारत एवं बांग्लादेश के मध्य गंगा जल के बंटवारे को लेकर 30 वर्षीय संधि पर हस्ताक्षर हुए थे। राष्ट्रकवि के रूप में विख्यात प्रसिद्ध हिंदी कवि मैथिली शरण गुप्त जी का निधन 1964 में हुआ था। तो मैथिली शरण गुप्त जी बहुत ही फेमस कवि थे और इनके बारे में एक प-, प्रचलित बात थी कि ये हमेशा देश प्रेम के ऊपर ही कविताएं लिखा करते थे, इसलिए इनको राष्ट्र कवि के नाम से संबोधित किया भी जाता था। तो चलिए वापस आते हैं Current Affairs क्विज की तरफ। आपका, आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, जिससे आपको आने वाले समय में नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहे। क्योंकि हमारी जो क्लास है रोज़ सुबह 6 बजे रहती है रेगुलर, और साथ ही रा-, साथ में रोज़ शाम को 7 बजे हम Current Affairs के डेली के Current Affairs का डिटेल में एनालिसिस भी करते हैं। तो क्वेश्चन है यहाँ पे, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? चलिए ऑप्शन है आपके पास 12 दिसंबर, दस, दस, सॉरी, 12 अगस्त, 10 दिसंबर, 15 मार्च या फिर 20 अप्रैल। चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है?
चलिए इसका आंसर है 10 दिसंबर। हर साल 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र ने 1950 में 10 दिसंबर के दिन को ही मानव अधिकार दिवस मनाने के लिए घोषित किया था। तो सबसे पहले मानव अधिकार दिवस जो है वो 1950 में मनाया गया था। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा, जो कि आज भी मनाया जाता है दस, 10 दिसंबर के दिन ही। मानवाधिकार दिवस लोगों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। मानवाधिकार में स्वास्थ्य, आर्थिक, सामाजिक एवं शिक्षा का अधिकार भी शामिल है। हाल ही में इटली के किस स्टार फुटबॉलर का चौसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? ऑप्शन है आपके पास रॉबर्टो बेगियो, फोबियो कैनावरो, पाओली रोजी या फिर आंद्रे पिरलो। हाल ही में इटली के किस स्टार फुटबॉलर का चौसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? चलिए इसका आंसर है पाओली रोजी। इटली के स्टार फुटबॉलर पाओली रोजी का चौसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया। ये बहुत ही फेमस फुटबॉलर थे, इटली के थे। चौसठ वर्ष की उनकी इनकी उम्र हो गई थी, इनका निधन हो गया हाल ही में। इस साल 25 नवंबर को अर्जेंटीना के स्टार फुटबॉलर डिएगो माराडोना का भी निधन हुआ है। तो यहाँ पे एक ही मंथ में, सॉरी एक मंथ के बाद दूसरे मंथ में लगातार दो फुटबॉलरों का यहाँ पे निधन हुआ है। एक हो गए हमारे डिएगो माराडोना और साथ ही साथ में अभी हुए हैं पाओली रोजी, इटली के स्टार फुटबॉलर कहे जाते हैं ये। उन्नीस सौ बयासी में इटली वर्ल्ड चैंपियन बनाने में पाओली रोजी का सबसे बड़ा हाथ रहा है। पाओली रोजी जुवेंटस और एस एसी मिलान की ओर से खेला कर, खेल चुके हैं। उन्नीस सौ बयासी वर्ल्ड कप में उन्हें golden boot and golden ball से भी नवाजा गया था। हाल ही में किस देश के अमीर शेख नवाफ अल अहमद अल सबाब ने शेख सबा अल खलीद अल सबाब को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है? ऑप्शन है आपका कुवैत, तुर्की, सऊदी अरब या फिर ईरान। चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। चलिए इसका आंसर है कुवैत। शेख सबा ने संसदीय चुनाव के बाद एक प्रतीकात्मक कदम से अपनी सरकार का इस्तीफा सौंपने के दो दिन बाद यह कदम उठाया है। सबा अल खालिद अल सबाब के राजनीतिक करियर की शुरुआत 1978 में विदेशी मामलों के मंत्रालय में होने के साथ शुरू हुई थी, जहां उन्होंने संयुक्त राष्ट्र में कुवैत के स्थायी मिशन के प्रतिनिधि उन्नीस सौ तिरासी से नवासी सहित कई कई अहम पदों पर भी काम किया है। तो यहाँ पर से शेख अमीर शेख नवाफ अल अहमद अल सबाब, जो कि कुवैत के राजा कहलाते हैं, प्रिंस कहलाते हैं, उन्होंने शेख सबा अल खालिद अल सबाब को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। इसके पहले शेख सबा ने अपना इस्तीफा दे दिया था, जिसकी वजह से सरकार, नई सरकार बनानी पड़ी थी और फिर वापस यहाँ पे नए प्रधानमंत्री के यहाँ पे नियुक्त किया गया। चीन ने विश्व भर के विभिन्न देशों के कितने ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया है? ऑप्शन है आपके पास 112, 100, 128 या फिर 105। चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। अभी हाल ही में भारत ने, हाल ही में क्या पूरे साल भर में अलग-अलग तीन इंस्टॉलमेंट में भारत ने चीन के कई ऐप पर प्रतिबंध लगाया, उसके बाद फिर पाकिस्तान ने भी प्रतिबंध लगाया, फिर वापस प्रतिबंध को वापस ले लिया, कुछ फिर अमेरिका ने भी प्रतिबंध लगाया चीन के कुछ ऐप के ऊपर। तो अब यहाँ पर चीन ने भी एक प्रतिक्रियात्मक रूप के तौर पर कुछ विश्व भर के कुछ ऐसे ऐप हैं जिनको बैन किया है। आपको बताना है कि वो कितने ऐप हैं, विभिन्न देशों के कितने ऐप हैं जिनको चीन ने अभी हाल ही में प्रतिबंधित किया है। चलिए इसका आंसर है 105। चीन के नियामक ने trip adviser, trip app, trip adviser जो है वो चीनी की चीनी शाखा सहित 105 ऐप को हटाने के आदेश दिए हैं। Trip adviser, China trip adviser और उसके चीनी साझेदारी ट्रिप डॉट कॉम का एक संयुक्त उद्यम भी है। चीन ने इन सभी पर रोक लगाते हुए इन ऐप को तुरंत ऐप स्टोर से हटाने के आदेश भी दिए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नए अभियान के तहत चीन द्वारा यह लोग रोक लगाई गई। इन ऐप पर अश्लील साहित्य, हिंसा, जुआ, वैश्यावृत्ति जैसी सामग्री फैलाने का आरोप है। चलिए आगे बात करेंगे। जलवायु परिवर्तन सूचकांक 2021 में भारत निम्न में से किस स्थान पर है? ऑप्शन है आपका पंद्रहवें स्थान पर, बीसवें स्थान पर, अठारहवें स्थान पर या फिर दसवें स्थान पर। चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन, परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत निम्न में से किस स्थान पर है? चलिए इसका आंसर है दसवें स्थान पर। भारत लगातार दूसरे वर्ष शीर्ष दस में बना हुआ है। भारत ने 100 में से तिरसठ दशमलव अंठानवे अंक प्राप्त किए। हालांकि भारत 2019-20 में नौवें स्थान से एक साल नीचे खिसक गया है, परंतु देश के जलवायु संरक्षण की दिशा में 2014 में इकतीसवें स्थान से अपनी रैंकिंग में लगातार सुधार करते हुए वे अब नौवें दसवें स्थान पर पहुंचा है। इसके पहले 2019 में नौवें स्थान पर था, तो एक स्थान गिर गया है वो, परंतु 2014 से बात करी जाती है तो वो लगातार यहाँ पे अपनी स्थिति को उसने सुधारा है। इकतीसवें स्थान से दसवें स्थान पे आया है, आ गया है 2014 के मुकाबले। सूचकांक में स्वीडन चौथे स्थान पर है, यूके पांचवें स्थान पर है, डेनमार्क छठवें स्थान पर है, सातवें मोरक्को, आठवें पर नॉर्वे और चिली नौवें स्थान पर रहा है।
केंद्र सरकार ने चालू वित्त वर्ष में आत्मनिर्भर भारत यो-, रोजगार योजना के लिए कितने करोड़ रुपए का खर्च करने की मंजूरी दे दी है? चलिए इसका आंसर दीजिए। केंद्र सरकार ने चालू वित्त वर्ष में आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के लिए कितने करोड़ रुपए खर्च की मंजूरी दी है? ऑप्शन है दो हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए, पाँच हज़ार सात सौ चौंतीस करोड़ रुपए, तीन हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपए या फिर एक हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए। चलिए इसका आंसर दीजिए कौन में। केंद्र सरकार ने चालू वित्त वर्ष में आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के लिए कितने करोड़ रुपए के खर्च की मंजूरी दी है? चलिए इसका आंसर है एक हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए। इस योजना का संपूर्ण अवधि जो है 2020 से लेकर 2023 तक के लिए 22,810 करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। योजना के अंतर्गत सरकार 1 अक्टूबर 2020 से 30 जून 2021 तक काम कर रहे कर्मचारियों को 2 साल के लिए सब्सिडी देगी। सरकार की ओर से कुल 24% का अंशदान कर्मचारी भविष्य निधि खाते में किया जाएगा। हाल ही में देश भर में कितने राज्यों ने वन नेशन वन कार्ड सुधार योजनाओं को पूरा कर लिया है? ऑप्शन है आपके पास 15, 12, 9 या फिर 17। चलिए इसका आंसर दीजिए कौन में। हाल ही में देश भर में कितने राज्यों ने वन नेशन वन कार्ड सुधार योजनाओं को पूरा कर लिया है? चलिए इसका आंसर है नौवां। यह राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, केरल, हरियाणा, गुजरात, गोवा, उत्तर प्रदेश और त्रिपुरा है। उत्तर प्रदेश इस योजना का सबसे बड़ा लाभार्थी है क्योंकि उत्तर प्रदेश को चार हज़ार आठ सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की अतिरिक्त बोरोइंग विंडो प्रदान की गई है। बोरोइंग विंडो मतलब यहाँ पे सबसे ज़्यादा यहाँ पे कर्ज लेने वाले के लिए यहाँ पे मतलब, अ, कर्ज लेना, कर्ज लेने वाली जो स्टेट है वो सबसे बड़ा कौन सा है? उत्तर प्रदेश यहाँ पे सबसे बड़ा लाभार्थी है यहाँ पे, जिसको चार हज़ार आठ सौ इक्यावन करोड़ रुपए का अतिरिक्त ऋण दिया गया है वन नेशन वन कार्ड योजनाओं को पूरा करने के लिए। यह आवंटन जो है खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग के सुझाव के आधार पर किए गए हैं। वन नेशन वन कार्ड योजना के अलावा निर्दिष्ट सुधारों में व्यापार करने में आसानी, बिजली के क्षेत्र में सुधार और शहरी स्थानीय निकाय सुधार शामिल हैं। भारत मोबाइल कांग्रेस आईएमसी 2020 का विषय क्या है? Inclusive innovation, smart, secure, sustainable, imagine a new connected world, digital infrastructure towards the digital economy या कनेक्टिंग द नेक्स्ट बिलियन।
चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। भारत मोबाइल कांग्रेस आईएमसी 2020 का विषय क्या है? चलिए इसका आंसर है exclusive innovation, smart, secure and sustainable. तो अभी हाल ही में 7 दिसंबर से लेकर 10 दिसंबर तक के लिए 3 दिवसीय भारत मोबाइल कांग्रेस का आयोजन किया गया, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक अपने उद्घोषण भाषण में कहा था कि भारत जो है वो लगातार टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बढ़ रहा है, अग्रसर हो रहा है और आज हम जो इस लॉकडाउन की स्थिति और इस महामारी के अवसर पर बहुत सी जो सुविधाएं बंद पड़ी हैं उसका हम फ़ायदा उठा पा रहे हैं या उसको हम, उसको हम क्षतिपूर्ति उसकी कर पा रहे हैं, तो सिर्फ और सिर्फ टेक्नोलॉजी की वजह से ही कर पा रहे हैं। हमारे भारत देश ने लगातार इंटरनेट, वाईफाई और मोबाइल नेटवर्क के ऊपर लगातार काम किया है और हम इसके लिए इसी वजह से ही हम आज इस समय अपने आप को इस महामारी के समय में भी अपने आप को आगे बढ़ा पा रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी ने 8 दिसंबर 2020 को India मोबाइल कांग्रेस आईएमसी 2020 के वर्चुअल संस्करण का उद्घाटन किया और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित किया। आईएमसी 2020 का विषय है समावेशी नवाचार, स्मार्ट, सुरक्षित, स्थायी। ये इसका हिंदी वर्जन हो गया, हिंदी में ट्रांसलेशन हो गया। मध्य प्रदेश के उन दो शहरों का नाम बताइए जिन्हें हाल ही में यूनेस्को की विश्व विरासत शहरों की सूची में शामिल किया गया। चलिए इसका आंसर दीजिएगा उनमें। मध्य प्रदेश के उन दो शहरों का नाम बताइए जिन्हें हाल ही में यूनेस्को की विश्व विरासत शहरों की सूची में शामिल किया गया है। ऑप्शन है आपके पास उज्जैन, ग्वालियर, ओरछा, इंदौर, ग्वालियर, ओरछा या फिर सांची और उज्जैन। चलिए इसका आंसर है ग्वालियर और ओरछा के ऐतिहासिक किले शहरों को अपने विश्व धरोहर के कार्यक्रम में तहत यूनेस्को की विश्व विरासत शहरों को सूची में शामिल किया गया। तो यहाँ पे ग्वालियर और ओरछा में जो उनके जो, जो पुराने राजाओं के किले बने हुए हैं ये बड़े ही अच्छे हैं, बड़े ही सुंदर लगते हैं और विश्व धरोहर को साबित करते हुए यहाँ पे इन शहरों के कार्यक्रम के तहत यूनेस्को ने विश्व विरासत के रूप में इन शहरों की सूची में शामिल किया गया। इनको रिजर्व किया गया है कि इन देशों को, सॉरी, इन शहरों को हम विरासती शहरों में शामिल कर रहे हैं। पीडब्ल्यूसी इंडिया ने अगले 10 वर्षों में 300 मिलियन भारतीय युवाओं के उत्थान के लिए युवा सहित किस संस्था के साथ साझेदारी की है? ऑप्शन है आपके पास राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एनएमडीसी, राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम आईएफसी या फिर यूएसआईडी।
चलिए इसका आंसर है संयुक्त राष्ट्र बाल कोष UNICEF. Consulting firm PwC India ने अगले 10 वर्षों में 300 मिलियन युवा भारतीयों के उत्थान के लिए संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ और युवा भारत के जनरेशन अनलिमिटेड युवा के साथ सहयोग किया गया है। एशियाई विकास बैंक ने भारत में अत्याधुनिक जैव ईंधन विकास में सहायता करने के लिए तकनीकी सहायता के रूप में कितनी राशि को मंजूरी दी है? ऑप्शन है आपके पास 2.5 million dollar, 1 million dollar, 3.5 million dollar या फिर 1.5 मिलियन डॉलर। चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। एशियाई विकास बैंक ने भारत में अत्याधुनिक जैव ईंधन विकास में सहायता करने के लिए तकनीकी सहायता के रूप में कितनी राशि को मंजूरी दी है? चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। चलिए इसका आंसर है 2.5 मिलियन डॉलर। मनी, मनीला स्थित बहुपक्षीय उधार एजेंसी एशियाई विकास बैंक। तो चलिए हमें यहाँ पे हमको काम की चीज़ क्या मिल गई कि एशियाई विकास बैंक जो है वो लोन दिया करता है, ने भारत में उन्नत जैव ईंधन विकास का समर्थन करने के लिए 2.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर की तकनीकी सहायता को मंजूरी दे दी है। दोस्तों ये तो हमने देख लिया आज के Current Affairs के क्विज हमने देख लिए, आज 12 दिसंबर के दिन क्या प्रमुख घटनाएं हुई थी ये हमने देख लिया। आशा करता हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक जरूर करिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो मेरा कैसा लगा। और साथ ही साथ में शाम को 7 बजे हमारी Current Affairs की डिटेल एनालिसिस की क्लास होगी, प्लीज़ उसको देखना ना भूलिए। Thank you.